बात आपके उस मर्ज की कर लेते हैं जो बड़ी तकलीफ देता है क्या पीडी दर पीडी ट्रांसफर होने बाली जैनेटिक भीमारिया ठीक हो सकती है दुनिया में उमीद इसकी जगी है अमेरिका में इस तरफ एक नया कदम बढ़ाया है ये खबर आपको इसलिए दिखानी बहुत जरूरी है क्योंकि मामला पब्लिक इंटरस्ट का है अमेरिका के बेगैनकों के हाथ लगी है एतिहासिक सफलता जैनेटिक भीमारी के परसार को रोपने वाली जीन थेरपी को अमेरिकी FDA की मन्जूरी मिल गई स्किल्सेल अमीनिया जीन थेरपी पर मोहर लगी यूएस फूड एंड ड्रग परशासर ने दी मन्जूरी 12 साल से ज्यादा उमर के रोगियों को दी जा सकेगी वेस गेवी जीन थेरपी स्किल्सेल अमीनिया अनुवांशिक रोग है इस बिमारी में लाल रख्ट कोशिकाएं जल्दी तूट जाती है फून की जांच से होता है बिमारी का खुलासा फेवडो मैस संक्रमन अमीनिया किर्णी फेलियर स्ट्रोक हो सकता है अब सवाल उड़ता है कि इस बिमारी का परसार होता कैसे माता पिता से मिलते हैं दो जीन दोनों जीन्स में आसमान्य एच्बी एस प्रकार का होमोग्लोबीन होता है आसमान्य होमोग्लोबीन वाली रेड ब्लड सेल को स्किल्स सेल का जाता है चलिया हेल्थ एक्सपर्ट से फूचते हैं कि अमेरिका में स्किल्स सेल की थेरपी को FDA की मंजूरी के माइने क्या है वो जो पर्टिकुलर ड्रग है दाट है पास्ट ओल टेस्ट वो सेफटी वाइस और एफिकेसी वाइस प्रूव हो चुका है जो भी कॉम्प्लिकेशन्स इस बीमारी की बज़े से होते हैं वो कॉम्प्लिकेशन्स की रेट बहुत कम हो जाएगी भारत में भी जेनेटिक बीमारियों के मरीज बड़ी संक्या में हैं तो क्या अमेरिकी जीन थेरपी भारत के लिए संजीवनी सावित हो सकती है क्या अमेरिकी थेरपी जेनेटिक बिमारियों पर रोक लगा पाएगी? अमेरिका में करीब एक लाख लोगों को स्किल सेल जीन थेरपी का फाइदा मिल सकता है अगले साल यूरोपियन यूनियन से भी इस थेरपी को मंजूरी मिलने की उमीज जताई जा रही है हमारे देश में थेलेसेमिया डाउन सिंड्रोम जैसी कई जेनेटिक बिमारियों से लोग पीडित है उमीद करनी चाहिए साइंस और तरक्की करें ताकि दुनिया को परेशान करने वाली इन बिमारियों की सारी परेशानी ही खत्म हो जाए जैसे ही घड़ी का काटा तो बहर ढाई पर आए बपीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए और यह है इनकी बहू पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब यह करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे